नमस्कार साथियों, न्यूज़क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। समकालीन दुनिया में युद्ध की संभावनाएँ या युद्ध की स्थिति तब पैदा होती है जब एक राष्ट्र कूटनीतिक तौर पर असफल हो जाता है। पुलवामा के दर्दनाक हादसे के बाद भारत की तरफ से पाकिस्तान के इलाके में असैन्य कार्रवाई की गई और इसके बदले में पाकिस्तान की तरफ से भारत में असैन्य कार्रवाई की गई। अंततः स्थिति यह है कि भारत के एक विंग कमांडर पाकिस्तान के कब्जे में हैं और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री द्वारा यह बात कही गई है कि बातचीत के द्वारा आगे बढ़ा जाए, लेकिन यह बातचीत तभी सार्थक या निष्कर्ष में पहुँच सकती है जब एक अंतर्राष्ट्रीय दबाव काम करे। यह अंतर्राष्ट्रीय दबाव कैसे काम कर सकता है, उसकी संभावनाएँ क्या होंगी, इन सारे विषयों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ है न्यूज़क्लिक के चीफ एडिटर प्रबीर पुरकायस्था। प्रबीर, अभी हाल की खबर यह है कि यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड स्टेट्स और फ्रांस ने यूएनएससी में Masood Azhar हैं ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करने की बात प्रस्ताव रख दिया है और इसके बाद भी चीन अभी सहमत नहीं है, तो आगे का रास्ता क्या होगा, मतलब किस तरह से?
देखिए, अब बहुत ही सीमित दृष्टिकोण से इस चीज़ को न देखें कि एक United Nations resolution Security Council में पारित होता है, नहीं पारित होता है, उससे ग्राउंड रियलिटी, ज़मीनी जो स्थिति है वो बदलने वाला नहीं है। जब तक पाकिस्तान जैश ए मोहम्मद को आश्रय देगा तब तक ये बात, चाहे वो टेररिस्ट घोषित हो ना हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ये भी सही है कि पुलवामा के बाद पाकिस्तान ने कहा है कि हमने उनकी बहावलपुर का जो इनका ठेका है उसको हमने अपने कब्ज़े में ले लिया है और Masood Azhar को हम अभी इस वक्त जो है ज़्यादा इधर उधर जाने वाने की अनुमति नहीं दे रहे हैं, तो हमने कुछ कार्रवाई की है। <clears throat> ये पहले भी उन्होंने कहा है, इस बार भी उन्होंने कहा है, कुछ देर तक करते हैं, इसके बाद नहीं खास उसके बारे में कुछ चर्चा रहती है, ये अलग है। सवाल मैं आपके पहले प्रश्न से वाप, पे वापस जाना चाहता हूँ कि कूटनीति अगर व्यर्थ होता है तभी सामरिक या जो भी आप कह रहे हैं नॉन मिलिट्री इंटरवेंशन, हकीकत तो यह है दोनों मिलिट्री इंटरवेंशंस थी। हमने, हाँ, भाषाई खेल है, हमने उन पर बमबारी की, उन्होंने हमारे यहाँ पर बम गिराए, हमने कहा कि उनकी कैंप पे हमने गिराए, इन्होंने कहा कि हमने मिलिट्री फैसिलिटीज़ के पास गिराए, दिखाने के लिए हम गिरा सकते हैं, पर हम नहीं चाहते थे कुछ हानि हो।
भाषाई खेल है।
लोगों की या तो इंफ्रास्ट्रक्चर की। तो ये सब बात छोड़ देते हैं। यह बात है कि कूटनीति हमारी क्या रही और उसमें हम सफल कितना हो पाए या कितना असफल रहे।
हम्म हम्म।
तो पहली बात तो यह है कि Masood Azhar को हम एक केंद्र बिंदु बना चुके हैं भारतवर्ष और पाकिस्तान की कूटनीति के विषय पे। तो हम करीब करीब केंद्रित कर रहे हैं हर चीज़ को जैश मोहम्मद को लेके। पाकिस्तान की अंदरूनी राजनीति में जैश मोहम्मद की क्या भूमिका है, क्यों पाकिस्तान उसको अपने कब्जे में रखना नहीं चाहते या कुछ छूट दे चुका है, ये ज़रूर सवाल है। पर सवाल ये भी है कि हिंदुस्तान की पूरी कूटनीति अगर सिर्फ मज़र अज़हर अज़हर मसूद को लेके होगा और जैश को लेके होगा, तब दोनों इतने बड़े मुल्क के बीच में और सब इश्यूज हम उस पर ताक के रख रख रहे हैं। तो ये मेरा ख्याल से कूटनीतिक रूप में गलत होगा। दूसरी बात, हमारी जो कोशिश रही है कि पाकिस्तान को सिर्फ जैश मोहम्मद इशू पे भी के ही घेरना, इससे हम कुछ चीज़ें भूल रहे हैं कि पाकिस्तान की इस वक्त जो जिसको जियो स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस कह सकते हैं, तो उस अहमियत को हम भूल रहे हैं कि पाँच साल पहले पाकिस्तान को सोचा जाता जा रहा था कि ये आतंकी मुल्क है, ये अफ़गानिस्तान लेके हर जगह पर आतंक फैला रहा है, तालिबान के साथ इसके संबंध है, तालिबान को प्रश्रय दे रहा है। आज के तारीख पे क्या है कि तालिबान से अमेरिका बात करना चाहता है और अफ़गानिस्तान से कैसे छुटकारा मिले ये बात करना चाहता है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान की अहमियत काफ़ी बढ़ गई है अमेरिका के लिए। और हमने अपना जो कूटनीतिक दांव पे जीतते थे, सब हमने सोचे थे कि अमेरिका के ज़रिए हम पाकिस्तान को घेर पाएंगे, तो अमेरिका ही उस पे अपना जो कदम है वो दूसरे तरफ जाने जा रहा है।
हम्म भरोसा था।
वो उसने करवट अपना बदला है, रुख बदला है अफगानिस्तान और पाकिस्तान पे। एक तो ये हमारी दांव पेच जो है एक इसमें विफल होने की नज़र विफल हो रहा नज़र आ रहा है और ये परिवर्तित जियो स्ट्रेटेजिक परिस्थिति है। तो एक तो ये है। दूसरी बात है, चीन पड़ोसी देश है। चीन और पाकिस्तान gwadar port की अहमियत देखते हुए उन्होंने अपना एक जो इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाए हैं। चीन का मकसद बड़ा साफ है कि तेल आता है वेस्ट एशिया से, काफ़ी दूर चल के वो Malacca स्ट्रेट से होते हुए वो चीन पहुंचता है। Malacca स्ट्रेट अभी कभी ब्लॉक अगर अमेरिका ने कर दिया तब उनका तेल पे बहुत बड़ा एक धक्का पहुंचेगा। तेल पर उनका काफ़ी चीज़ें चलती है जो हिंदुस्तान की भी चलती है। तो उन्होंने gwadar port से एक अलग से रास्ता निकालना चाहा जिसके ज़रिए वेस्ट एशिया की तेल भी चीन पे पहुंच सकता है, Malacca स्ट्रेट ही सिर्फ एक रूट ना रहे। तो ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा फ़ायदेमंद की बात है कि चीन के साथ एक संपर्क गहरा हुआ इस इकोनॉमिक कॉरिडोर को लेके। तीसरी बात, जो अरब नेटो की बात अमेरिका कर रहा है और जिसमें Saudi Arabia, United Arab Emirates, Israel शामिल है, उसमें पाकिस्तान की भी एक वो प्रवेश करने की दरवाज़ा खुला है सऊदी के साथ इनके रिश्ता। और अबरी पाकिस्तान सैनिक शक्ति है, इसको वेस्ट एशिया में सभी मानते हैं, ख़ास तौर से ग्राउंड फोर्स जो है। तो इसको देखते हुए पाकिस्तान को एकदम कोने कर देना ये हमारे लिए कूटनीतिक रूप में सफल नहीं होगा। अगर ये हम सोचते हैं कि डंडे के बल पे पाकिस्तान को झुका देंगे तो हमने देख लिया इसका परिणाम क्या हुआ। हमने वार की, उन्होंने वार की, कौन जीता कौन हारा ये तो लोग चर्चा करते रहेंगे। हकीकत है कि यथास्थिति वापस आ गई। हमने जो किया उन्होंने उसका जवाब दिया, और उस जवाब के बाद अगर हम एस्केलेट करना चाहेंगे तो ये बहुत ही ख़तरनाक मोड़ पे ले जाएगा सब दोनों को। imran khan ने कहा है, दूसरे मुल्कों ने कहा है, हकीकत है इससे ज़्यादा क्या करेंगे ये किसी को समझ में नहीं आ रहा है। आज तीन आ, हमारे सेना के जो चीफ्स हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, देखना पड़ेगा वो क्या कहते हैं। पर मुझे तो नहीं लगता कि इस रास्ते पे हम और आगे चल पाएंगे। एक दो कदम चल लें, देखना पड़ेगा, क्योंकि इसका खतरनाक परिणाम हो सकता है। इसको देखते हुए कूटनीति में वापस आना और कैसे आए ये हिंदुस्तान को सोचना पड़ेगा।
आपने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि केवल हमारी पूरी कूटनीति अगर Masood Azhar पर केंद्रित हो जाती है तो हम उतना दबाव नहीं डाल पाएंगे। तो विश्व समुदाय के वो सारे देश जो मिल करके, जो अन्य देश हैं जो प्रभावित करते हैं पाकिस्तान को, जैसे अमेरिका, चीन या बड़े-बड़े रूस या Saudi Arabia के, मध्य एशिया के कुछ देश, ये सारे देश किस तरीके से, इनके साथ किस तरह का निगोशिएशन किया जाए कि वो पाकिस्तान पर दबाव डालें?
देखिए, पाकिस्तान पर दबाव डालना ही अगर आपका कूटनीति रहा तो आप, मैंने जो बताया पाकिस्तान के इस वक्त जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है उसको देखते हुए वो दबाव बहुत ज़्यादा दिन या ज़्यादा नहीं पड़ सकता है। टेम्पररी कुछ दबाव डाल सकते हैं, उसके लिए कुछ चून काम करने वाली बात है कि इधर कुछ रंग उधर कुछ रंग लगा देंगे, पर हकीकत तो है पाकिस्तान को एकदम दरकिनारे कर देना इस वक्त इस कूटनीति के द्वारा संभव नहीं है। तो इसीलिए ये सवाल ही अगर आप करें कि कैसे पाकिस्तान को कोने पे हम कर सकते हैं कूटनीति के द्वारा, ये मैं नहीं समझता हूँ। इस रास्ते से हम इस मसले को हल कर सकते हैं। ज़रूर हमें दबाव डालनी चाहिए, उसके साथ साथ पाकिस्तान के साथ बातचीत करनी चाहिए और बातचीत इस तरह से हो कि उसमें कोई लाभ उनको दिखाई पड़े और उनको नुकसान भी दिखाई पड़े, तब जाके आपको एक सार्विक एंगेजमेंट, एक टोटल एंगेजमेंट आपका हो सकता है। डिप्लोमेसी जो होती है ना, वो दुश्मनों के बीच होती है, दोस्तों के बीच ज़रूरत नहीं पड़ती डिप्लोमेसी की, वो तो आप बैठ के बात कर लेंगे। डिप्लोमेसी तभी ज़रूरत पड़ती है जब आपके साथ दुश्मनी मुल्कों की है, तभी सबसे ज़्यादा डिप्लोमेसी की ज़रूरत पड़ती है। तो ये समझ कि डिप्लोमेसी सिर्फ दोस्तों में होता है, जब दुश्मन है तो सिर्फ रंजिश और लड़ाई होती है, ये गलत ख्याल है।
तो ऐसी अंतर्राष्ट्रीय परिस्थिति में जिस तरह से सोच, जिस तरह से आपने बात कही, उस तरह से आगे का रास्ता क्या दिखता है कि क्या किया जाए आगे?
तो आगे के रास्ता तो मेरे हिसाब से साफ है। पहले तो इन चीज़ों को डी एस्केलेट जो कहते हैं, डी एस्केलेट करें। ये ये हकीकत है, इस वक्त बॉर्डर आपका हॉट होगा, दोनों तरह से बमबारी होगी, हो रहा है, टेम्परेचर बढ़ेगा बॉर्डर पे। अन अनफॉर्चुनेटली दुख की बात है, शिकार दोनों देश की आम नागरिक होंगे जो बॉर्डर के वहाँ रहते हैं, क्योंकि बमबारी होगी तो उनको घर छोड़ना पड़ेगा, ये तो उनके डैमेजेस होंगे, कुछ लोगों की जान भी जाएगी। तो ये अनफॉर्चुनेट है, बट ये घट ये होने जा रहा है, हो भी रहा है इस वक्त, क्योंकि बॉर्डर्स आपके काफ़ी हॉट हो चुके हैं, उसमें गोलाबारी चल रही है इस वक्त। तो एक तो ये है। इसके साथ साथ डी एस्केलेशन मैं जब कह रहा हूँ कि और ऐसे कदम ना उठाए जाए कि हम एक वार करें वो और फिर एक वार करें, ये लगातार चीज़ें ना चले। पाकिस्तान के ऊपर ये दबाव ज़रूर पड़ना चाहिए कि हमारे जो विंग कमांडर अभिनंदन है उसको वापस भेज दे। पहले भी ये चीज़ें हो रही है, नचिकेता को वापस किया गया था।
नचिकेता, हाँ।
तो मैं समझता हूँ ये एक शांति के लिए इमीडिएटली एक अच्छा पदक्षेप होगा, सिर्फ बातचीत नहीं पर विंग कमांडर अभिनंदन को भी वापस भेज दें। पर इसके साथ साथ हमारी सरकार ये जंग के आबोहवा जो बना रहे हैं, जिस तरह से प्रचार कर रहे हैं, जिस तरह से bjp के कुछ नेताएँ बात कर रहे हैं कि कौन देश को बचा सकता है, कौन देश को ये कर सकता है, वो कर सकता है, चुनावी राजनीति में जो उसको कुछ bjp के नेता इसको ले जा रहे हैं, इसको भी बंद करना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत अहम चीज़ है। दो न्यूक्लियर पावर्स है, इसके बीच में चुनावी दांव पेच न लाया जाए। और मैं ये भी कहूँगा कि imran khan ने कहा है प्राइम मिनिस्टर के हैसियत से पाकिस्तान के कि वो बातचीत करना चाहते हैं, तो हमें बातचीत ज़रूर करनी चाहिए इस बात पे कि Masood Azhar जैश ए मोहम्मद के साथ आप क्या करना चाहते हैं। और हमने अभी उनको आ, कुछ कागजात अभी दिए हैं पुलवामा के जो छानबीन हुई है उससे, और इस बात पे इस पे ठोस बात होनी चाहिए, आप क्या कदम उठा रहे हैं और क्या कदम उठाएँगे, आपको क्या सबूत की अब आप चाहते हैं, हमारे पास क्या सबूत है। तो ये प्रेशर ज़रूर रखनी चाहिए। उसके साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय प्रेशर होनी चाहिए कि पाकिस्तान Masood Azhar को कैसे टेररिस्ट एक प्लेटफॉर्म पाकिस्तान में न दे और उसका कैसे उसको he can be brought to justice जिसे कहते हैं, कैसे इस पर जस्टिस पर न्याय तक पहुंचाया जा सकते।
न्याय तक पहुँचा जा सकता।
ज़रूर ये प्रेशर रहनी चाहिए, पर ये सिर्फ तलवार घुमा के ये प्रेशर अगर बनाएंगे तो मैं समझता हूँ कि ये प्रेशर सक्सेसफुल नहीं होगा। तो इस वक्त कूटनीति शक्ति के साथ साथ कूटनीति की रास्ता अख्तियार करना चाहिए। जंग से कोई इस तरह के मसले हल नहीं होते। अगर एक मुल्क बहुत छोटा है तो शायद हो सकता है, पर दो एक हिसाब से जब न्यूक्लियर आर्म्स दोनों के पास है, एक हिसाब से एक इक्वालिटी है, तो न्यूक्लियर WAR दोनों तरफ से कोई कर नहीं सकता। तो इस हालात में बातचीत के रास्ते पे कैसे हम वापस आए, यही बुद्धिमानी का काम है।
शुक्रिया सर इस बातचीत के लिए। कूटनीति बहुत अच्छी हो सकती है, लेकिन ज़रूरत इस बात का है कि क्या दो देश के समाज नफ़रतों में उन्मादी हो जाएं? अगर नफ़रतों में उन्मादी हो जाएंगे तो कूटनीति भी असफल हो जाएगी। शुक्रिया आप सभी का, देखते रहिए न्यूज़क्लिक।